Dog psychology क्या होती है और वो आपको कैसे मदद करती है कि आप अपने डॉग को काम रख सको, कॉन्फिडेंट रख सको, हेल्दी रख सको और एक डीप कनेक्शन, डीप बॉन्ड उसके साथ क्रिएट कर सको। Hi, this is Sunny Luthra from Oh My Dog Rocks, जहाँ पर हम आपको सिखाते हैं कि कैसे एक confident and proactive dog parent बने। सो, आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, डॉग साइकोलॉजी। और यहाँ से ही मैंने डॉग के जो बिहेवियर में या फिर लोगों को जो मदद करने में मेरी जर्नी यहाँ से ही स्टार्ट हुई थी। मैं डॉग साइकोलॉजी को स्टडी कर रहा था और काफ़ी अमेजिंग फील्ड है, काफ़ी अमेजिंग कॉन्सेप्ट्स है और ये जानकर बहुत ज़्यादा सरप्राइज्ड हुआ था मैं उस समय पर, क्योंकि बहुत अनजान था मैं कि जो डॉग की साइकोलॉजी होती है वो ह्यूमन के साइकोलॉजी से डिफरेंट होती है। आज ये मुझे बहुत ऑब्वियस सा लग रहा है, लेकिन उस समय पर ये ऑब्वियस सा नहीं था। ओके ना, मैं बात कर रहा हूँ 2015 की, 2015-16 की मैं बात कर रहा हूँ, जब मैंने प्रोफेशनली डॉग बिहेवियर को समझने का स्टार्ट किया था। सो मैं बचपन से ही डॉग्स के साथ पला बड़ा हुआ हूँ, उनको ऑब्जर्व करते हुए बड़ा हुआ हूँ और बचपन में ही मैं देखा करता था कि उनका बिहेवियर काफ़ी कुछ हमें मुझे समझ में नहीं आ रहा होता था। मैं दिमाग में स्टोरी ज़रूर बना सकता था, लेकिन उस समय पर मैं काफ़ी ऑब्जर्विंग मोड में रहता था, कोई स्टोरी नहीं चलती थी। सो मुझे समझ में नहीं आता था कि ये डॉग का बिहेवियर क्या है। लेकिन जैसे जैसे ज़िंदगी ने टर्न लिए, हम ऐसे मुकाम पर पहुँचे कि जहाँ पर हमें डॉग बिहेवियर में वापस से दिलचस्पी हुई एंड हमने वापस से स्टडी करना स्टार्ट किया और बहुत सारी चीज़ें जो मैं बचपन में देखता आ रहा था वो अनफोल्ड होने लगी, जो कि अमेजिंग था। बचपन की चीज़ें जो आपको समझ में नहीं आती है, कभी समझ में आने लग जाती है तो आपको लगता है आप स्मार्ट हो रहे हो। <laughs> सो, फिर मैंने लोगों को भी सिखाना स्टार्ट किया। लेकिन बात यह है कि ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये समझना उन लोगों के लिए ज़रूरी है, सबके लिए नो नहीं बोलूँगा। मैं तो चाहता हूँ कि हर एक इंसान डॉग साइकोलॉजी को समझे, लेकिन उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो डॉग के साथ एक रिश्ता क्रिएट करना चाहते हैं, वो जो अपने डॉग्स को काम रखना चाहते हैं, कॉन्फिडेंट रखना चाहते हैं, हैप्पी रखना चाहते हैं। सो, रिश्ते के लिए ये क्यों ज़रूरी है? सी, अगर आप किसी के साथ रिश्ता क्रिएट करना चाहते हो तो और रिश्ते को अच्छा करना चाहते हो तो आपको ये तो समझना पड़ेगा कि रिश्ता अच्छा कैसे होता है। सो, कोई भी रिश्ता हो उसकी क्वालिटी डिपेंड करती है क्वालिटी ऑफ कम्युनिकेशन पे। आप कितनी अच्छी तरीके से एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे हो, मतलब आप ये बात को एग्री करोगे ना, हम कितनी अच्छी तरीके से एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे हैं उतना ही हमारा रिश्ता गहरा होते जाता है। कम्युनिकेशन हम कितना अच्छी तरीके से कर रहे हैं वो डिपेंड करता है हमारी अंडरस्टैंडिंग के ऊपर एक दूसरे की। मैं आपको कितना अच्छी तरीके से अंडरस्टैंड कर रहा हूँ और आप मुझे कितनी अच्छी तरीके से अंडरस्टैंड कर रहे हो, उसके हिसाब से हमारा रिश्ता स्ट्रांग होता है।
अगर हम इंसानों को ही देखें, इंसानों में दो तरीके की psychology होती है, male psychology, female psychology. और जनरल पर्सपेक्टिव से अगर हम देखें तो एक male psychology, एक female psychology होती है। Male ह्यूमन इस दुनिया को एक डिफरेंट नज़र से देखता है, female ह्यूमन इस दुनिया को एक डिफरेंट नज़र से देखता है। डॉग एक डिफरेंट स्पीशीज़ है, वो ह्यूमन ही नहीं है, वो एक डिफरेंट स्पीशीज़ है। लेकिन जो पूरी सोसाइटी है हमारी ये सोच के चल रही है कि जैसा हम सोचते हैं वैसा ही डॉग सोचता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। So dog psychology completely different है। पहला स्टेप यही है कि हम अपने अंदर ये माइंडसेट लेकर आए कि डॉग psychology डिफरेंट है, वो इस दुनिया को डिफरेंट नज़र से देखते हैं, हम इस दुनिया को डिफरेंट नज़र से देखते हैं। अदरवाइज़ क्या होगा ना, हम अपने माइंड में स्टोरीज क्रिएट करते रहेंगे। डॉग ने ऐसा किया, हमने स्टोरी क्रिएट कर ली कि भाई ये तो किसी को मिस कर रहा था। डॉग डॉग बार्क करने लग गया, हमने उसको स्टोरी क्रिएट कर ली उसकी, भाई ये इसलिए बार्क कर रहा है क्योंकि हमने कल इसको चॉकलेट नहीं खिलाई थी, समथिंग लाइक that, है ना। हम कुछ कुछ ना कुछ स्टोरीज क्रिएट कर लेते हैं। लेकिन डॉग psychology की एक मज़ेदार बात बताता हूँ आपको, वो ये है कि डॉग अपने पास्ट में जाता ही नहीं है। अब लोगों को बहुत ऐसा लगेगा यार डॉग अपने पास्ट में नहीं जाता तो फिर उसको याद कैसे रहता है मैं कौन हूँ, उसको याद कैसे रहता है कि इधर क्या है, है ना। सो डॉग अपने पास्ट में नहीं जाता, उसका मतलब है उस उसको ये ये पता है कि आप कौन हो, लेकिन उसको ये नहीं पता कि उसको ये कब पता चलने लगा आपके बारे में, यानी कि वो कब आपसे मिला था, एक साल पहले, दो महीने पहले, तीन महीने पहले। टाइम का उसके दिमाग में कॉन्सेप्ट नहीं है। उसको ये पता है आपका मतलब क्या है। आपका मतलब हो सकता है उसके दिमाग में कामनेस हो, आपका मतलब हो सकता है उसके दिमाग में एक्साइटमेंट हो, आपका मतलब हो सकता है उसके दिमाग में खाना हो, आपका आपका मतलब हो सकता है उसके दिमाग में वॉक हो, है ना, एक एक फैमिली मेंबर हो, लेकिन उसको ये नहीं पता कि आप उसकी दुनिया में कब आए। ये तभी पॉसिबल है ना जब इंसान पास्ट में जा सकेगा। हम किसी इंसान से मिले, हमारा इससे रिश्ता कब क्रिएट हुआ, तो सामने वाला इंसान पूछ सकता है तुम कब मिले एक दूसरे से, हम बता सकते हैं। डॉग के पास वो कैपेबिलिटी नहीं है। ओके, सो दिमाग में स्टोरीज बनाना कि ये डॉग इसलिए बिहेव ऐसा कर रहा है क्योंकि ये ऐसा सोच रहा है। Dogs एक और डॉग्स के दिमाग में थिंकिंग पावर भी नहीं है कि वो सोच सके, डॉग रिएक्ट करते। तो मोस्ट ऑफ द टाइम जब आप डॉग को ऐसे बैठा हुआ देखते हो ना, वो कुछ सोच नहीं रहे होते हैं, दे आर जस्ट काम। वो मेडिटेशन वाले मोड में, उनके दिमाग में कुछ भी नहीं चल रहा कि शाम होगी तो मुझे वॉक पे जाना है, यार वो बाहर वो डॉग मिला था उसको पीटने का था मेरे को, वो ऐसा कुछ भी नहीं चल रहा है जो हमारे दिमाग में चल रहा होता है। यार मैंने खाना मांगा लेकिन मुझे इन्होंने खाना नहीं दिया, मैं अब इनसे गुस्सा हूँ। <laughs> ऐसा कुछ भी नहीं चलता। और ये मैं नहीं, ये साइंस है। उनके दिमाग में कैपेबिलिटी नहीं है थिंकिंग की। ओके, और हम अपनी थिंकिंग की कैपेबिलिटीज़ को ग्रांटेड ले लेते हैं।
हमें लगता है सबके पास ये थिंकिंग कैपेबिलिटी है, ऐसा नहीं है, जानवरों के पास नहीं है, इंसान, सिर्फ इंसान के पास है। ओके, सो जो जानवर है, जो Dogs है, वो रिएक्ट करते हैं, वो रिएक्ट करते हैं मोमेंट टू मोमेंट। वो पास्ट में नहीं जाते, वो फ्यूचर का नहीं सोचते, वो मोमेंट टू मोमेंट, इसलिए बोलते हैं डॉग मोमेंट में जीते, वो प्रेजेंट में जीते। उसका मतलब ये है कि वो पास्ट और फ्यूचर में ट्रैवल नहीं कर सकते। ये डॉग साइकोलॉजी का बेस है, है ना, वो प्रेजेंट में रहते हैं। सो अभी जो चल रहा है उनको उससे मतलब है। तो फिर उनको याद कैसे रहता है पुरानी चीज़ें? उनके दिमाग में ना एसोसिएशंस क्रिएट हो जाती है। एसोसिएशन का मतलब क्या होता है भाई? एसोसिएशन का मतलब है कि यार अब एक पपी को लाया आप घर पे, ओके, बचपन से स्टार्ट करते हैं डॉग साइकोलॉजी को, लाइट गई है ना, एक पपी को लाए आप घर पे, आप पपी को लेकर आए, आ, स्टोरी को थोड़ा ट्विस्ट मारते हैं, दो पपीज़ है, है ना, दो पपीज़ है, दो फैमिलीज़ है, सेम लिटर के पपीज़ है, सेम एनर्जी लेवल, हर चीज़ सेम है ना। अब ये दोनों के पपी एक इधर फैमिली पे गए, एक इधर फैमिली, फैमिली ए और फैमिली बी, है ना। फैमिली ए के पास गए, फैमिली समझ लो गुप्ता जी, फैमिली बी समझ लो शर्मा जी। <laughs> हाँ, सो समझ लो गुप्ता जी और शर्मा जी के घरों में एक एक पपी चला गया, है ना। अब गुप्ता जी के जो घर में पपी गया, वहाँ के जो लोग हैं वो पपी से बचपन से ही बहुत एक्साइटमेंट से मिल रहे हैं, है ना। वो एक्साइटमेंट से प्यार कर रहे हैं, एक्साइटमेंट से मिल रहे हैं, पपी उनके ऊपर जंप करता है और उनको उसको प्यार देते हैं, ये लगातार किस्सा चलता रहता है। लेकिन शर्मा जी के यहाँ डिफरेंट है, वो पपी के साथ शांति से मिलते हैं। पपी जब जंप करता है तो वो no touch, no talk, no eye contact follow करते हैं ताकि डॉग शांत हो जाए और उसके बाद वो उसको प्यार करे। गुप्ता जी जो है वो एक्साइटमेंट को लगातार प्यार कर रहे हैं, शर्मा जी जो है वो कामनेस को लगातार लगातार प्यार कर रहे हैं। ये डॉग जब बड़े होते हैं, गुप्ता जी का डॉग जो है काफ़ी एक्साइटेड होता है, काफ़ी एक्साइटेड, कूदता रहता है लोगों के ऊपर। शर्मा जी का जो डॉग है वो काफ़ी शांत होता है, काफ़ी काम डाउन होता है। दोनों सेम एनर्जी के पपी, हुआ कैसे ऐसे, है ना? ये एसोसिएशन से हुआ। अब एसोसिएशन से कैसे हुआ? बचपन से ही जब भी डॉग एक्साइटेड हो रहा था उसको प्यार मिल रहा था, तो उसके दिमाग में एसोसिएशन क्या क्रिएट हुई? मैं जब, जब humans आते हैं, मैं उनके ऊपर जंप करता हूँ, ज़ोर ज़ोर से जंप करता हूँ, तो वो मुझे प्यार करते हैं, मुझे गोदी में उठा लेते हैं। इसका मतलब जंप करना ही सही है, यहाँ पर ये बिहेवियर हमसे एक्सपेक्टेड है। जबकि गुप्ता जी समझ रहे थे कि भाई वो हैप्पी हो रहा है, वो एक्साइटेड हो रहा है, वो उसको प्यार कर रहे थे, उनको इस चीज़ की नॉलेज नहीं थी। शर्मा जी के यहाँ पर क्या हो रहा था कि भाई जब डॉग एक्साइटेड हो रहा था, उनको डॉग साइकोलॉजी की नॉलेज थी कि एक्साइटमेंट का मतलब हैप्पीनेस नहीं होता, एक्साइटमेंट का मतलब बस एक्साइटमेंट होता है। एक्साइटमेंट और हैप्पीनेस दो डिफरेंट इमोशंस है। तो शर्मा जी को ये बात पता नहीं और उन्होंने no touch, no talk, no eye contact follow किया, डॉग शांत हुआ, उसके बाद उसको प्यार किया, तो वहाँ पर उसको क्या पता, पता चला उस डॉग को कि यहाँ पर कामनेस को नर्चर किया जाता है, यहाँ पर कामनेस एक्सपेक्टेड की जाती है, इसलिए ये डॉग एक्साइटेड रहा और ये डॉग काम रहा।
ओके, सो इस तरीके से डॉग साइकोलॉजी वर्क करती है, इस तरीके से इनका एसोसिएशन वर्क करता है, है ना। अब हम ये नहीं बोल सकते ये कुत्ता तो एक्साइटेड ही है, ये कुत्ता तो काम ही है। आपने उसको एक्साइटमेंट किया, एक्साइटेड रखा, आपने उसके अंदर एक्साइटमेंट नर्चर किया, आपने उसके अंदर कामनेस को नर्चर किया। ओके, हम कितना भी कामनेस नर्चर कर ले लेकिन ये एक्साइटेड ही रहता है। उसका रीज़न भी है कि डॉग के अंदर काफ़ी ऊर्जा होती है। ओके, सो गुप्ता जी क्या करते थे, डॉग को ज़्यादातर घर में ही रखा करते थे, और शर्मा जी क्या करते थे, अच्छी वॉक्स देना, नेचर में आउटिंग्स लेकर जाना, घर में रूल्स बाउंड्रीज लिमिटेशंस रखना, डिसिप्लिन देना, लेकिन यहाँ पर फुल छूट थी। तो ये भाई एक्साइटमेंट के बाद अब ये टेरिटोरियल भी हो गए, ओके, क्योंकि इनको पूरी छूट थी और एक्सरसाइज नहीं मिली तो भाई गुप्ता जी का जो डॉग है वो भाई उसके अंदर फ्रस्ट्रेशन भी आ गई। सो एक्साइटेड तो था ही सही, उसके बाद उसके एक्साइटेड तो था ही सही, उसके बाद टेरिटोरियल भी हो गया क्योंकि घर में कोई रूल्स बाउंड्रीज लिमिटेशन नहीं रही। उसके बाद उसके अंदर फ्रस्ट्रेशन भी आ गई क्योंकि एक्सरसाइज ही नहीं दी, बाहर लेकर ही नहीं गए, चार दीवारी के पीछे बैठा रहा, दस मिनट की वॉक दी, वापस घर पे आ गए, फ्रस्ट्रेशन ही फ्रस्ट्रेशन बिल्ड हो गई। उसके बाद ये जो भाई प्यारा सा पपी था उसमें एग्रेशन आ गया। एग्रेशन तो आएगा ही सही ना, एक्साइटमेंट है, हाइपरनेस है, है ना, टेरिटोरियल बिहेवियर है, यानी मेरे को किसी की नहीं पड़ी, यहाँ का मैं हूँ भाई, मैं टेरिटरी प्रोटेक्ट करूँगा, मैं यहाँ पर कंट्रोल करूँगा। उसके बाद फ्रस्ट्रेशन आ गई, territorial behaviour, excitement, frustration creates aggression. और इधर का शर्मा जी का देख लो डॉग, तो भाई उसको कामनेस दी, एक्साइटमेंट नहीं थी, कामनेस दी, उसको बाहर लेकर गए, उसकी एक्सरसाइज डिप्लीट करी तो फ्रस्ट्रेशन, फ्रस्ट्रेशन नहीं आई, उसके लिए डिसिप्लिन रखा तो टेरिटोरियल बिहेवियर नहीं आया, तो ये डॉग काम रहा। तो तुम बोलोगे कि भाई ये डॉग एग्रेसिव है, तुम बोलोगे ये डॉग काम है, नहीं। जिन्होंने डॉग साइकोलॉजी समझी, भले ही वो इंस्टिंक्टिवली समझ रहे हैं या फिर उन्होंने लाइक इनिशिएटिव लिया डॉग साइकोलॉजी को समझने में, या फिर किसी ने आकर उनको बताया कि कैसे डॉग को रेज करना है। अगर आप ये सब चीज़ें नहीं फॉलो कर रहे हो ना, और आप डॉग की पर्सनालिटी को नहीं देख रहे हो, उसकी साइकोलॉजी को नहीं देख रहे हो, और घर में लेकर आ रहे हो और उससे कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हो और सोचोगे कि डॉग काम रहेगा, एक अच्छा कंपेनियन मिलेगा, आप है ना लक पर खेल रहे हो, है ना, कि हो गया तो हो गया, नहीं हो गया तो नहीं हो गया। तो फिर बहुत ही, जब हमारे पास पूरी इन्फॉर्मेशन है कि डॉग को कैसे रेस करना है, कैसे उससे कनेक्ट करना है, तो फिर इस्तेमाल करो ना। सो डॉग, ये दो फैमिलीज़ को देखो, और ये हमारे पास हज़ारों केसेस आते हैं यहाँ पर ऐसे। सो डॉग साइकोलॉजी के पर्सपेक्टिव से, और इन दोनों ने किसी ने ट्रेनिंग नहीं दी। ये भी बोलेगा कि हमने ट्रेनिंग नहीं दी, ये भी बोलेंगे भाई हमने ट्रेनिंग नहीं दी, तो किसी का डॉग काम है और किसी का डॉग काम नहीं है, ट्रेनिंग नहीं देने के बाद भी। और बहुत से लोग ये बोलते हैं कि हमने तो ट्रेनिंग दी फिर भी इसके अंदर एग्रेशन आ गया। वो आएगा इसे कि ट्रेनिंग से फ़र्क नहीं पड़ता है, आप किस तरीके से रेस करते हो उससे फ़र्क पड़ता है। और रेस करना आप कैसे सीखोगे जब तक आप सामने वाले को अंडरस्टैंड नहीं करोगे, और इस अंडरस्टैंडिंग को Dog psychology बोलते हैं। सो Dog साइकोलॉजी के बारे में डॉग को कैसे रेस करना है, हम लगातार वीडियोस डालते रहेंगे। प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और प्लीज़ अपने फीडबैक दीजिए कि आपको ये एपिसोड कैसा लगा कमेंट्स में अपने, और हमें बताइए आप क्या सीखना चाहते हो। Okay, thank you so much and बहुत मज़ा आया डॉग साइकोलॉजी के बारे में बात करके। ये जस्ट स्टार्ट है, तो सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, मुझे अपना फीडबैक दीजिए। Okay, thank you so much.